नमस्कार दोस्तों आप है अपनी ही गुड लिविंग चैनल पे और बिल्कुल दोस्तों पट्मों की हवेली और माता के मंदिर की दर्शन के बाद बिल्कुल दोस्तों अब एक नहीं जगह का आप मैं आपको एक्सपीरियंस कराऊंगी और बिल्कुल जो अब नेक्स्ट कुटिया गाऊं तो बिल्कुल मैं वहां गई थी और मैंने आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो भिणाई है वहां के लिए तो वह ज़रूर देखना एक बार और बिल्कुल दोस्तों राज्स्तान में जैसल में मैं आई हूं जैसा की और बिल्कुल दोस्तों यहां का चुका है पट्वों की हवेली वाला और यह देखी दोस्तों कितने सुंदर सुंदर डिजाइन है जिसने वीडियो नी देखा तो अच्छे से देख लेना मैंने खूब अंदर तक गुमाई गुमाई कराई हुई है और जो माता के मंदिर के बारे में बोल रही थी जो की दोस्तों और बिल्कुल जो हमारे फोजी भाई हैं वो इनकी मंदर की सारी की सारी विवस्ता देखते हैं और सारा का सारा मैनेजमेंट वगरा भी सारा उनी के अंडर है तो बिल्कुल जो हैं परचात देते हैं या मंदिर समाले हुए हैं सभी हमारे फोजी भाई समाल रहे ह इसको और बिल्कुल यह उनी की देवी है क्योंकि दोस्तों कहते हैं कि जो 1971 में लड़ाई हुई थी और इसके परिसर में जितने भी बंबा के गिरे असपस के एरिया में तो वो एक्स्प्लोडी नहीं हुए और बिल्कुल दोस्तों किसी भी तरीके से मंदिर को नुपसान भी नहीं हुआ और सारे के सारे बंब इन्होंने वो लाइव रख रखे हैं जितने भी बचे हुए मेले फिर इनको तो वो भी एक बड़ा अजीब सा चमतकार है देखने वाला कि माता की शक्ती की वज़े से वो बंब बिलकुल फटे ही नहीं और यू के यू इन्होंने अब त तो कुल धरा का जो गाव है वो वीडियो आपके पास आ जाएगी लेकिन वहीं जाते जाते मैंने आपको बताया था कि उसके बाद में जाओंगी था रेजर्ट तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया मोसम अब खराब हो चुका है यहां का और बहुत बरसात भी हुई है और य जाने में भी काफी टायम लग जाएगा है ना एक डेड़ दिन तो लगी जाएगा राम से और बिल्कुल दोस्तों लग रहा है ऐसे पतनी थार डेजर्ट में क्या हाल होगा जब यहां रस्ते में इतना हाल है और यह देखिए ऐसा लग रहा है बिल्कुल लग नीरा कि हो ठंड हो रही है और इस सुबह जब हम घर से निकले तो इतनी बरसात हो रही थी इतनी बिज़े कड़करी थी बस जब थोड़ी देर के लिए बारिश रुकी तब भाग के हमने सोचा कि फटा-फट से एक बर देख के आते हैं क्यापता हमारे बारिश हो रही हो वहां ना दोस्तल भी कह देते हैं थार के उसमें आता है यह और नोर्थ वेस्ट इंडिया में पढ़ता है दोस्तों यह इंडो पाक बोर्डर पे और नैचुरल बाउंडरिंग बनी हुई है इंडिया के और पाकिस्तान की इस डेजर्ट की वज़े से तो बिलकुल चलते हैं और अस तो आप देखे रहे हैं कैसा हो रहा है सारी रेत भी दबीसी हुई है अब यह देखो रेत ने जब पानी सूक लिया होगा तभी उपर दिखाई दिया होगा है दो कितनी तग्डी बरसात हुई होगी वरना यहाँ तो इतनी मोटी-मोटी रेत है वैसे आदमी दसता चला जा तो बावन डिग्री हो जाता है यहां का टेंप्रेचर और मैं डेजर्ट में गर्मियों में और दोस्तों जब मैं आई थी ना राजस्तान में मुझे ऐसी कोई ठंड नहीं लग रही थी यहां बिल्कुल ऐसा मौल था जैसे कि हमारे यहां ठीक ठाक गर्मियों में होता है अप लेकिन अज़ तो बिल्कुल थंड वाले कपड़े ही पहनने पढ़ रहे हैं इतनी ठंड हो गया जoth कि और बिल्कुल दोस्तों यहां कहती है बस डेजर्ट है यहां इतनी हवाई चलती है रियली और गर्मी में गरम हवाई चलती होंगी लेकिन अब ठंड है तो और इतनी बरसा तो यह तो ठंडी हवाई लग रही होंगी और यह दोस्तों आ गया है वो डेजर्ट वाला जहां तो बस वहीं चल रहे हैं आप भी मेरे साथ चलते चलो देखते चलो और दोस्तों यहां कोई ज्यादर रियाश तो है नहीं इका दुखका कोई एक अदा घर सामना नजर आ जाए बस यह देख लो आप यह ना स्टार्ट हो चुका एरिया जो कि यह सारी विवस्था करते ना अलग लग चीज़ों की मोज मस्ती से की हैं ना कैम्पिंग वगरा की कई चीज़ें हैं यहां सफारी वफारी कैमल राइडिंग यह वो कि और यह रेट भी सारा दबासा नजर आ रहा आपको है ना बरसात इतनी हुए है और यह तुछ उतनी मोटी मोटी ने SECRET है दोस्तों त भी हाँ पानी बहरा नजर नहीं आपको बरसात तो यहां भी खोब हो रही है जब यह रेट दब रहा है तो वरना तो यहां पूरे उच्छे-उच्छे टिले हैं रेट के और बस मैं भी यह गाड़ी से दिखा रही हूँ आपको अभी जहां रुकूंगी ना फिर मां दिखाऊंगी लेकिन सफारी करते वक्त तो नहीं दिखा सुकूंगी दोस्तों क्योंकि कहते हैं वो जीप में बैटके सफारी करते हैं तो इतनी उचलती हैं सेंडियूम्स के उपर जाएंगी नीचे जाएंगी तब तो खुद का ही समालना मुश्किल हो जाता है और वीडियो शूट करना त चलतीं है यह लोग सथी जीप अवेलेबल करते एं और उसी में मस्ति करते है क्की वही थार होती है इनके पास जो की इतनी नीकर सकते वो अन्हीन के डाड़ी से नी खते वहां में उच्छे न पक्रते हैं और पीड़ दॉस्त, पूँन ने जानताए क्दों पक्रतों send लीन यह थार मरुस्तल और दूर दूर तक कोई पेड़ पुद्धा नहीं है और अभी वो सेंडियूम्स भी आएंगे जहां पे वो सफारी होती है और बस यह आपको कुछ नहीं दिखेगा बस वो थार जीप दिखेगी और यह बस कैमल वगएरा और यह जो कुछ लोग कैमपेंग करते हैं वो कैम्प वगएरा में रुकते हैं ना रात वगएरा को वो भी है लेकिन मोसम ही ऐसा हो रहा है प्लान तो हमारा भी यही था लेकिन बरसात की वज़े से मोसम की वज़े सारा फिर प्लान चेंज करना पड़ा लेकिन फिर भी बच्चों को गुमाना तो था ही फिर यही जंग है रह जाती है और दोस्तों इतनी दूर आई हुए हम है ना एक बर देखना तो था यह सेंड डियूम से हैं इन्ही की सफारी कराते हैं यह देखो दूर दूर तक उट की जीब की तो बस रेगिस्तान में तो भाईALLY है विए बस जो असली रेगिस्तान है और यह देखी हैakyत यह है सेंड डियूम्स इन बच्चों को बड़ा शोख चड़ रहा था सेंड डियूम्स दिखाऊ सेंड डियूम्स दिखाऊ अब ना दिखाए घर जाते तो वैसे आफत अब भले ही कितना मोसम खराब था एक बार इनको दिखाना तो थाई और यह दिखे दोस्तों वैसे बहुत उच्छे टिले होते हैं क्योंकि जैसा कहीं बतारी हूं बरसात काफी हुई है और बिल्कुल पानी तो खरीयां जम नहीं स जो इनके अपनी है जो यह करनी पड़ती है क्योंकि हमारी गाड़िया नहीं चलेंगी सरेथ पर इन लोगों के एक्सपिरियंस होता है और टिलों पे से बड़े-बड़े पहाड से हैं टिले से बने हुए डून्स जिनको बोलते हैं उन पे से चढ़ाना फिर निचे गिरान अब यही मस्टी है यहां तो जब तो आराम से चल रही हो फिर मैं नहीं भना पाऊ goo एक तो अभी तो यही अंदर गुशेगा इंस जो से के और फिर उपर से लिए जा लिए जा ले का उपर nhấtень आपना इन पहाडियों के कभी उपर चराएगा जीप को फिर निचे उतारे तो यही मस्ती है यहां की यही राईड है और एक कैमल राइडिंग है जंगे आप फूट खड़े देखी रहे हो जिसने कैमल से करनी हो तो ये दोस्तों देखिए है अब ये राइड करके हम बीच में आ चुके हैं इन वे सारे टिलों को पार करके जो पीछे दिख रहे हैं आपको तो ये भाईया है जो लेके आए था और वाक्यमें ठंड भी बहुत perlu हो रही है दोस्तों यहां तो काफी यह प्रस्ता देखि रहिए हो ना काफी ठंड भी बढ़ गी है यहां और वाक्यमें इतना बज़ा आ गया दिल खूझ हो गया वाक के मेरा आइड करके तो और इतनी पागलों की तरह चिला रहे थे हम जब यह उपर लेके जाता चोटी पर फिर नीचे उतारता नहीं दम जटके से देखो यह दिखाऊंगे देखा कैसे करेगा भी हम तो नहीं कि दूसरा है फिर देखो दी दिखाऊंगे ऐसे करते इसमें कभी उपर चड़ेगा कभी नीचे उतरेगा इस तरह से बच्चों की पूरी बस्ती हो जाती है तो बिल्कुल दोस्तों अगर धराओ जैसन मेरे में तो यह यह तो जुरूर करना सफारी तो और बिल्कुल कसके पगड़के बैट रजीब को कभी लुड़की जाओ क्योंकि इतनी जल्दी से और इतने जटके लगेंगे इसमें तो बस दोस्तों देख लिया थार डेजर्ट मैंने भी देख लिया आपको भी दिखा दिया थैंक यू बेरिवच